तो अगर आपको समझ में आया है तो आप डेफिनेटली इस बेच को जोईन कीजिए 70 प्लस 70 प्लस एडमिशन हो चुके है दोस्तो अलड़ी चेक है तो मैं आपसे आगरे करना चाहूँगा विशेशकर उन विद्यारतियों से जो थोड़ा सा मैथ से डरते हैं क्योंकि जिनका बेसिक मैथ कमजोर है इसलिए वो क्योंकि बड़े कोचिंग सेंटर पर हम जाते हैं तो वहाँ पर क्या होता है कि हाई लेहल से पढ़ाया जाता है सीजिल सीप्यों के लिए और हम त्यारी कर रहे हैं दिल्ले पुलीस एंटेपिसी तो थोड़ा सा लेवल में दोनों में फरक हो जाता है दोस्तों चेक है तो इसलिए मैं आगरे करना चाहूंगा उन विद्यारतियों से जो बिल्कुल कमजोर है मैथ में चेक है जिनको मैथ से डर लगता है आप आईए आप जोइन कीजे हम आपको मैथ सिखा देंगे इस बैच को जोइन करने के लिए आपको क्या करना है आपको जो स्क्रेंट पर इस पोस्टर में जो नंबर दिखाई दे रहे 9468164742 इस नंबर पर आपको फोन पे या पेटियम से यह जो फीस है 799 रुपए यह पेइमेंट करनी है और उसके बाद पेइमेंट का सक्सेसफुल सक्रेंट सोट है वो आपको वाटसअप पर सेंड करना इसी नंबर पर दोस्तो ठेक है 799 रुपए पूरे कोर्स की है मन्तली नहीं है दोस्तो पूरे कोर्स के फीस है इसके अलावा हम आपको वाटसअप ग्रूप में लिंक देंगे वीडियो का डेली एक से डेट गंटे की वीडियो रहेगी दोस्तो और इसके साथ हम डेली आपको प्रक्टिस के लिए PDF भी प्रोवाइड करवा रहे हैं दोस्तो यानि आप वीडियो देखे उसके बाद खुद की प्रक्टिस केजिए मैथ ऐसा हो जाएगा कि कमजोर से कमजोर कमजोर से कमजोर बच्चा भी 25 में से CISF की बात करें तो 25 में से 15 से 18 क्युशन जो आभी कर रहा था 15 तो क्युशन वो करता है जिसको ठीक ठाक मैथ जो होता है अपने आपमे ठीक है 15 क्युशन करना तो बहुत बड़ी बात है दोस्तो लेकिन अगर आप ये बैच जोईन करते हैं तो जिनको मैथ बिलकुल नहीं आता वो भी 18 से 20 क्युशन करेंगे ऐसा हमारा वाद्दा है दोस्तो आप से ठीक है तो आप जोईन कीजी और लेते हैं का पहला सवाल आज का सिसन स्टार्ट करते हैं दोस्तो परसंटेज का पार्ट थड रहेगा दोस्तो ये हमारा लास्ट पार्ट रहेगा इसके बाद परसंटेज कंप्रेट हो जाता हम प्रोफेट लोस से आगे बढ़ेंगे दोस्तो चेक है तो दोस्तो लेते हैं पहला सवाल दोस्तों तो दोस्तों लेते हैं पहला स्वाल आपको स्क्र passéन पर दिखाय देवा है एक अगर किसी संख्या का शोड़ा सही दो बटा 3% इसी में जोड़ दिया जाए, तो यह 4956 हो जाता है, तो वास्तिक संख्या क्या होगी दोस्तों, तो अगर इस सवालक smo basic से कर कर रहे होते, तो हम कर रहे होते भी मान्ना संख्या बराबर, मान्ना संख्या बराबर क्या है वही, एक्स, आफस सवाल के प्रिणाम है यह 4956 हाता है दोस्तू है आप क्या कर रहेते है दोस्तो fastest 2 बटा 3 का मतलब होता है X प्लस में릴 प्लस में X गुछा में 607 और प्लस में еक बटा 3 का मतलब है क्या होता है यानी ultimate आपको इसको एक बटाच रहिब लिखना होता है ठेकh दोस्तो 4 schon 56 तो अब आप क्या कर रहे होते 6 एक कम 6 और एक 7 यानि 7 एक बटे 6 बटे 6 बड़ाबर 4956 साथ से कड़ता ये 7708 एक्स का मानी हापे कितना आता दोस्तो 6 गुणा में 708 तो 42,48 इस सवाल का आंसर आता यानि वो संख्या क्या है 42,48 दोस्तो तो ये तो है इसका बेसिक तरिका लेकिन अगर डारेक्ट करें तो टोपिक में हम परसंटेज बढ़ रहे हैं तो परसंटेज को ही यहां पर ध्यान में रखते हैं सवाल को सोल करेंगे परसंटेज दी होई दोस्तो 16 सही दो बटा 3 इसका मतलब है दोस्तो एक बटा 6 मैंने आपको बता है कि ये निच्छे वाला जो दो बटा 3 कितना होता है दोस्तो तो आप कहेंगे सर 6 का 16 सही दो बटा 3 कितना होता है एक होता है तो अगर इसको मैं वास्तिक संख्या माल लूँ अगर इसको मैं एक्स माल लूँ यानि यह जो अगर वास्तिक संख्या है तो अगर इसी में इसी का 16 सही दो बटा 3 मतलब एक गएड करुँगा, तो परिडाम कितना मिलेंगा दोस्तों? 7 मिलेंगा लेकिन सवाल क्या कोटिंग एंगा? 4956 यानि शाथ यूनिट का मान 600 हम पढ़ाएंगे इसी परकार से कि प्रतिय बच्छा यहां पर एंगार तो आप बेसिकसे इस प्रकार से कर रहे होते कि मानना संख्या वराबर कितनी एक्स है अब आप क्या कर रहे होगी संख्या में इसी का सोड़ा से दो बटा तीन एड़ करने पर 4956 हो जाता है तो आप क्या करते हैं यहां पर सोड़ा से दो बटा तीन मतलब एक एड़ कर देंगे तो 6 में एक जोड़ेंगे तो साथ आएगा लाकि सवाल के कितना है रवी 4900 शंबर ओजाता हो तो एक युनिट कमान साथ सौट तो शे युनिट कमान कितना है भी 4048 दोस्तो ठेक है आगे बढ़ते हैं दोस्तो आगला जैसे पिछला स्वाल किया था इस प्रकार से आप गटा देंगे उसमें X का मान निकाल देंगे लेकिन यहां पर दिया क्या है दोस्तू 6-2 बटा 3% ठेक है दोस्तो तो यहां पर हम क्या कर लिख सकते हैं 6-2 बटा 3% कम लिख सकते हैं 1 बटा 15 कैसे 6-18 दो 20 20 बटे 3% अटाएं 15 वास्तिक संख्या है और सवाल में कह रहा है कि संख्या में इसी का 6-2 बटा 3% गटा देते हैं या नी 15 में 6-2 बटा 3 मतलब 1 गटा देंगे तो जो मान आएगा वो कितना आएगा दोस्तो 14 यूनिट लेकिन एक्टौल में कितना दिखा है सवाल में दोस्तू 5670 दोस्तो तो एक यूनिट का मान कितना आएगा दोस्तों, 14 चौपने निन 405 आएगा, आपसे पुछा है संख्या क्या होगी, ठेक दोस्तों तो संख्या निकाल देंगे, 405 गुणा में 15, ठेक दोस्तों तो 60 पिचेतर इस सवाल का क्या जाएगा, आंसर आ जाएगा, ठेक है दोस्तो आगे बढ़ते हैं अगला सवाल है दोस्तो कि अगर किसी संख्या का 11 सही एक बटा 9% इसी में जोड़ दिया जाए तो प्रिणाम 900 बना जाता है तो संख्या क्या होगी दोस्तो यह सवाल दोस्तो काफी बार एक्जाम में आये होए हैं दोस्तो और इसी प्रकार के सवाल आपको आगे भी प्रिक्षाम में देखने को मिल सकते हैं दोस्तो ठेक है तो सबसे पहले दोस्तो 11 सही एक बटा 9% का मतलब क्या था है एक बटा 9 होता है यानि अगर 9 यहाँ पे क्या है दोस्तो ओरिजिनल नंबर है यह क्या है आपका इनीशियल नंबर है यानि रिजल्ट है 9 का 11 सही एक बटा 9% कितना होता है दोस्तो एक होता है सवाल में कहरा है कि किसी संख्या में इसी का 11 सही एक बटा 9% जोड दे यानि अगर संख्या 9 है और इस 9 में इसी 9 का 11 सी बटा 9 प्रसेंट बतलब एक जोडेंगे तो परिणाम कितना मिलेगा दोस्तो दस यूनिट मिलेगा इसका मान बराबर 900 है तो एक यूनिट का मान कितना आएगा दोस्तो 90 तो संख्या एक है दोस्तो 9 गुणा में 90 बराबर 810 आंसर आजाएगा आगला सवान लेते हैं दोस्तो कि कहारा कि अगर किसी संख्या में 64 जोड दिया जाता है तो संख्या 157 से 1.7 परसेंट हो जाती है तो संख्या ग्याद कीजिये यानि किसी संख्या में 64 जोड देते हैं तो वह अपने आपका 157 से 1 बटा 7 परसेंट हो जाता है दोस्तों तो बेसिक से कैसे कर रहे होते हैं दोस्तों कि मानना संख्या बराबर वे कितनी एक्स है सवाल में कहा है कि इस संख्या में इस X में अगर 64 जोडते हैं न दोस्तो तो यह है अपने आपकी यह अपने आपकी 157 सही एक बटा 7% हो जाती है दोस्तो ठेक है तो दोस्तो आप क्या कर रहे होते X पलस में 64 बराबर आप 157 को 157 सही एक बटा 7% को फ्रेक्शन में बदल रहे होते हैं आप क्या करते 157 गुणा में 7 पलस में एक बटे 7 गुणा में 100 कर रहे होते हैं आगर आपने हमारा परसंटेज का पहला पार्ट देखा है तो इसमें इतना करने क्या हो सकता नहीं है मैंने आपको बताया था यहां पे कि यह इसको हम लिखेंगे 100 और इसको हम लग 7 तो 7 एकम 7 और 4 कितना दोस्तो 11 यानि यहां पे आप कैलकुलेट निकाल रहे हैं 11 एकस बटे 7 अब इस एकस को इधर लेके जाएंगे तो 11 में 7 गी 4 एकस 4 एकस बटे 7 बराबर 64 आता तो यहां पे आता 4 एकम 4 16 एकस का मान कितना आता दोस्तो 16 सते 112 सवाल का अंसर आता ऐसे आप कर रहे होते दोस्तो लेकिन दोस्तो सोट तरिके से कैसे करेंगे आपको ऐसे नहीं करना है देखो 157 सही एक बटा 7 परसेंट को क्या लिख सहते हैं दोस्तो 11 बटे 7 यानि यह जो है एक बटा 7 का 4 गुना है बागी कुछ नहीं है दोस्तो ठीक है तो अब यहाँ पर क्या कर रहे है दोस्तो अगर यह क्या है वास्तिक संख्या होती है यह नीचे वाला क्या होता है वास्तिक संख्या होती है दोस्तो और यह क्या है आपका परेणामी संख्या है यानि इनीसियल नंबर परेणामी संख्या ठेक है कि किसी संख्या में 64 जोड देते हैं तो यह है अपने आपका甚麼 उतावं से wrc-7% हो जाता है यानि साट का osoby सब्सक्राइब कितना स्राइबान कितने कि दोस्तों ग्यारा यानी सात में में कितना जोड़ू गारा हो जाए तो आपकेगे सर चयार जोडना पड़ेगा लेकिन soup आगर किसी संख्या में 930 जोड दिया जाए तो यह संख्या 404 बटा 9% हो जाती है तो वास्तिक संख्या क्या होगी दोस्तो तो हम इस सवाल को डारेट करेंगे 404 बटा 9% का मान क्या होगा? सबसे पहले तो यह आपको पता होना चीए दोस्तो तो इसको मैं तोड़कर लिख endeavor 1 में होगा दोस्तो 400% एक में होगो अब ये क्या है दोस्तो तो आपको पता है 11 सही 1.9% होता है किसका मान 1.9 को अगर इसको मैं 4 से गुणा करूँगा तो क्या ये नहीं आएगा यानि ये क्या है खाली इसका 4 गुणा है 1.9 का 4 गुणा है यानि यहाँ पे क्या आएगा 4.9 आएगा चेका दोस्तो अब इसको fraction value बदल रहे होंगे तो 9.36 और 4 कितना दोस्तो 40 बटा 9 यानि 9 क्या है यहाँ पे original number है और ये क्या है दोस्तो इसका result है यानि 9 का 444 सही 4 बटे 9% कितना होता है 40 होता है दोस्तो तो मैं 9 में कितना जोड़ूं कि ये 40 बढ़ जाए आप कहेंगे सर 9 में तो 31 जोड़ना पड़े 31 यूनिट का मान 930 है एक यूनिट का मान आएगा 30 सवाल में पुछा है संख्या क्या होगी तो 9 का मान कितना आएगा दोस्तो 270 इस सवाल का आंसर आएगा आगे बढ़ते हैं दोस्तो आगले सवाल पर कहरें कि अगर किसी संख्या में 60 जोड़ दे तो रेजल्ट संख्या का 116 सघी 2 बटा 3 percent हो जाता है दोस्तों तो सबसे पहले 116 सघी 2 बटा 3 percent को ही fraction में लिखते हैं तो दोस्तों ये होता है 100 और ये होता है 16 सघी 2 बटा 3 तो यह हो जाएगा एक पलस में आप देखो 16 से दो बटा तीन का बन लगते होता है दोस्तों एक बटा छे होता है कैसे 16 तीर तलस तो 50 बटे 100 करेंगे बटे 3 रहेगा एक बटा छे आएगा एक कैलकुलेट करेंगे 6 एक कम 6 और एक 7 बटा 6 यानि ये क्या है आपकी वास्तिक स संख्या है और ये क्या है दोस्तों परेणामी संख्या है ये क्या है परेणामी संख्या है यानि 6 का 16 सही 2 बटा 3% कितना होता है साथ होता है तो 6 को साथ करने के लिए कितना एड़ करना पड़ेगा एक एड़ करना पड़ेगा दोस्तों लेकिन सावाल में कितना एड़ कर है दोस्तों 16 यानि एक यूनिट का मान अगर 16 है तो 6 यूनिट का मान कितना यह दोस्तों 20 मा जाएगा और अगर कहें वर्तमान संख्या कितनी हो जाएगी तो 165 कर देंगे 112 हो जाएगी यानि 96 में का 116 से दो बटा तीन प्रसेंट कितना होता है 112 होता है कब जब आपने सोड़ा इसमें एड किया था ठेक है तो आप से पूछा है संख्या क्या होगी तो सवाख्या क्या है दोस्तू 56 सवाल का आंसर आ जाएगा आगे बढ़ते हैं अगले सवाल पर कह रहा कि अगर किसी संख्या में 21 जोड़ दें तो रिजल्ट संख्या का 137 सही एक बटा दो परसेंट बन जाता है तो संख्या बताईए दोस्तू तो सबसे पहले 137 सही एक बटा दो परसेंट का मतलग क्या होगा दोस्तू तो एक तो 100 निकल के आएगा एक सैंथी सही एक बटा दो परसेंट निकल के आएगा दोस्तू तो ये तो एक हो जाएगा यानी यह बनेगा 3 बटा 8 यानी यह कितना हीगा दोस्तू 11 बटे 8 लेकिन आपको याद रखना जीए कि एक बटा दो है वो किसky कैलकुलेसन में आता है दोस्तो तो आपको पता है साड़े बारा परसेंट होता है एक होता है साड़े बारा परसेंट जिसका मतल़ होता है एक बटा आठ दोस्तो साड़े बारा परसेंट को कह लिखते हैं दोस्तो एक बटा आठ दोस्तो अगर आप ध्यान से देखाऊगे तो अगर मैं साड़े बार हो जाएगा 371 बटा 2% यानि actual में कुछ नहीं है एक बटा आठ का तीन गुणा है तो तीन बटे आठा जाएगा इसको calculate करेंगे आठ एक कम आठ और तीन ग्यारा बटे आठा जाएगा यानि यह क्या है आपका original नंबर है यह क्या है आपका result नंबर है यानि आठ का 371 बटा 2% कितना होता है दोस्तु 11 लेकिन 8 को 11 बढ़ाने के लिए कितना एड़ करना पड़ेगा 3 तो 3 बराबर कितना actual में कितना है दोस्तु 21 यानि 3 उनिट का मान 21 है तो एक उनिट का मान कितना हैगा दोस्तों साथ संख्या पुच्छी है संख्या बराबर कितनी भी आठ गुणा में साथ बराबर है चपन इस सवाल का क्या जाएगा आंसर आजएगा तो दोस्तों यहां पर मैं आसा करता हूं कि अब तक जो आपको पढ़ाय गया है वो आपको अच्छी तरी समझ म आ रहा होगा दोस्तों आएए अब आके बढ़ते हैं अगले स्वाल पर करा कि किसी सिनेमा जो सिनेमा घर है उसकी टिकट की बिक्री में 57 से 1 बटा 7 परसेंट की क्या जाती है दोस्तों वर दिया जाती है और टिकट का मुल्य सोड़ा सही 2 बटा 3 परसेंट बढ़ जाता है तो उसके राजसव में कितने परसेंट की बढ़ोतरी होगी दोस्तों यानि टिकट की बिक्री है वो भी बढ़ गई और टिकट का मुल्य है वो भी बढ़ा दिया दोस्तों तो जो आपका राजसव है वो कैसे आता है दोस्तों एक टिकट मान लीजी 10 रुपे की बिक्ती है और प्रति दिन मान लीजे 10 आदिम इसको खरीदते हैं तो 10 दाइं 100 यानि एक दिन का मेरा राजसव कितना है 100 रुपह है लेकिन अगर मैं टिकट का मुल्ले भी बढ़ा दूं और खरीदने वाड़ों की संख्या भी बढ़ जाए तो मेरा जो राजसव होगा जो मेरी इंकम हो कि यौन है छार गुणा है यानि इसका मतलग क्या होगा चाल बटे सात करा सोल न SG 2 बटा तीन परसेंट का मंतलग कितना होता है दोस्तो का जानल करा कि यह है वो 57 सेगवटा 7% बढ़ गई यानि मैं यहाँ पे लिख रहा हूँ विक्री के भी पहले कितनी थी अब कितनी है और उसके बाद मैं लिखोंगा यहाँ पे टिकट का मुल्ले पहले और अब दोस्तों तो कह रहा है कि टिकट की जो विक्री है ना जो पहले साथ हुआ करती थी जो पहले साथ हुआ करती थी विक्री अब वो च्यार जादा होती है वही शाथ में 57 परसंट बढ़ गी यानि जो टिकट मैरी पहले साथ विक्रा करती थी आज वो च्यार जादा बिखती है यानि अब कितनी बिखती है दोस्तों 11 और टिकट का मुल्ले है वो भी मैंने winds 8,2 बटा 3% बढ़ा दिया इसका मतलब अगर टिकट का मुल्य पहले अगर 6 रुपए रहा करता था तो आज उसमें एक का इजाफा हो गया तो आप वो कितने की होगी दोस्तों 7 रुपए के टिकट मिल रहे होगी यानि इसका मतलब यह हुआ कि 6 रुपए की टिकट 7 विक रही थी यानि परती टिकट अगर 6 रुपए का रेट है तो 7 टिकटों का मुल्य कितना हो जाएगा दोस्तों 24 रुपए दूसरा अगर 7 रुपए अब टिकट का मुल्य हो गया और विक भी 11 रही है तो मुझे जो रिवेन्यू मिल रहोगा दोस्तों कितना मिल रहोगा 77 रुपए 35 रुपय जद्धा कमा रहा हूं कितने पर दोस्तों बी आलीस पर तो 100 पर कितना दोस्तों कैलकुलेट कर देंगे साथ पंजे पैंतीस साथ शेकी बी आलिस अब देखें दोस्तों यहाँ पर यह आपको आगे कैलकुलेट करेंगे आप पांसो बटे च्छाय करेंगे ऐसे नहीं करना यह तो बहुत ट्रेड़ हो जाएगा यहाँ पे आपको देखना कि एक बटा च्छाय किसमें आता है एक परस में 10 बटे तीन आएगा तो इसको लिख सकते हैं दस बटा तीन को तीन सई एक बटा तीन यानि 83 सई एक बटा तीन परसेंट की क्या आएगी दोस्तों रिविन्यों में वर्द्धी हो जाएगी ठीक है दोस्तों बात आई समझ में कि जो चीज पहले में 42 रुपे कमा र दोस्तो 33 से यानि गुणा में 100 कर रहे होंगे न 500 बटे 6 है यह तो इसको हम क्या भी लिख सकते हैं 33 से बटा 3 परसेंट भी लिख सकते हैं दोस्तों आसा करता हूँ यह चीज़ा आपको समझ में आई होगी आईए दोस्तों आगे बढ़ते हैं कि अगले स्वाल पर कह रहा है कि एक आदमी एक संख्या को 3 बटे 5 के बजाए 7 बटे 4 से गुणा कर देता है तो उसके राजसव में यानि उसके जो रिजल्ट है संख्या का उसमें कितने परसेंट का बदलाव आएगा दोस्तों यानि कोई संख्या थी उससे मुझे गुणा तो करना था 3 बटे 5 से बई और मैंने मान ली जे कर दिया गुणा कितने से 7 बटे 4 से लेकिन दोस्तों एक बात नुग दोचनी है जो 5 और 4 दोनों से भाग जाती हो कैल्कुलेंस्ट को आसान करने के लिए हैं तो हम क्या करेंगे पाँच सब्सक्रासे तो मेरा जो परणाम आएगा दोस्तो तो निकल दिया तो कितना आएगा इहां पर 23 परसेंट द्वे ज़ादा निकल दिया पाँंच में दो गई तीन तीन में एक गई दो तेस नम यानिछcción ह Highway परिनाम बारह निकाला कितना 35 कितना ज़ाधा निकालाऊ दोस्तों 23 निकाला कितने पर 120 पर 322 बारह को लिखना है यहां पर दो moms सब्सक्रिक्राइब कma सब्सक्राइब कर्यामалы इस होगा क्वोच okay सब्सक्राइब सब्सक्राइब निर्ड़ क्वा सब्सक्राइब तो कि नोष से इंधीर फॉर कि such as इसको कैसे गटाना है आप इसको डारेक्ट मत गटाईए लसे मुल्सम लेने क्या आउसकता नहीं है आप एक बड़ी संख्या गटाईए यानि आठ से जस्ट बड़ा नमर क्या है दोस्तों नो तो 200 में से नो गटाएंगे दोस्तों कितना आएगा एक सो इक्यान में अब इस तीन में से गटा देंगे तो दोस्तों कितना आएगा दो बड़ा तीन दोस्तों यानि एक सो इक्यान में सही दो बड़ा तीन परसेंट इसने ज्यादा मार्क निकाल दिया रजल्ट है वो एक से क्यान में सही दो बड़ा तीन परसेंट ज्यादा न यानि करना था गुणा कितने से दोस्तों 5 बटा 3 से कर दिया कितने से 3 बटा 5 से तो संख्या क्या होगी दोस्तों तो सबसे पहले 3 और 5 का LCM कितना दोस्तों 15 यानि संख्या थी 15 ठेक है संख्या तो बराबर रहेगी संख्या तो एक ही है लेकिन करना था गुणा 5 बटा 3 से कर कर्दिया कितने से 3 वट अगर 5 वटे 3 से करता तो मेरा था 25 व्यांटम है कितना कम आए सोड़ा कमारा है 25 व्यांसा पर कितना coronavirus 5 तो तो यह आएगा, चौंशट परसेंट मैंने क्या कर दिया, दोस्तो, परिणाम में कमी कर दी, चौंशट परसेंट की क्या कर दी, दोस्तो, परिणाम में कमी कर दी, ठेक है, आसा करता हूँ कि यह सवाल आपको समझ में आया होगा, आएए आगे बढ़ते हैं, अगला स्वाल है दोस्तो वैसे तो हमने चिन्ने के उपर जो स्वाल है वो second part में discuss कर ले हैं बहुत ही अच्छे से अगर आप नहीं देखा है तो आप जाएए चैनल पर आपको वीडियो मिल जाएगा percentage part second first भी है वो भी देख सकते हैं अगर आपने नहीं देखा है तो second part में जाएए मुल्ले की वर्दी ETC समंदित हमने स्वाल उसमें solve किये हैं आपको समझाए हैं दोस्तों छेक है लेकिन फिर भी यहाँ पर थोड़े से अलग परकार के स्वाल है तो इनको भी देखना जरूरी है दोस्तों क्योंकि यह exam oriented स्वाल है कह रहा कि चिन्नी की कीमत में 30% की कमी आने से खपत में कितने % की वर्दी की जाएगी कि खरच में केवल 10% की ही कमी हो यानि अभी तक जो हमने सवाल डिसकस किये थे वो इस प्रकार से थे कि अगर मान लिजिए चिन्नी की मुल्य में 20% की कमी आ जाती है तो मुझे खपत में कितने % की वर्दी करनी होगी कि मेरा जो अब बर रहे है कैसे कि अगर मान लीजिए चिंड का मुल्य ऐने मेरे पास मान लीजिए दोस्तों 40 रुप कीजी लेकिन अगर चिंडिका मुल्य दोस्तों घट जाए पांच रुपए परती केजी हो जाए तो मैं चिन्ने कितने लेक्ट आउंगा दोस्तों आठ रुपए परती केजी बातारी कि नियर इस समझ में यानि मैं क्या चारा हूं कि मेरा खर्चा केवल कितना हो 40 रुपए का हो तो अगर 40 रुपए ही मेरे पास है और अगर चिन्ने का भाव 8 रुपए है तब तो मैं पांच किलो चिन्ने लेकर आउंगा और अब चिन्ने का भाव कम हो गया तो मैं जादा चिन्व लेकर आउंगा तो देखा दोस्तो इस सवाल को हम कैसे कर रहे होंगे तो दोस्तो मैंने आपको बताया था कि जो वस्तु का मुल्य और आपका जो खर्चा है उसका अनुपात या वो चिज़े एक ही होती हैं वस्तु का मुल्य बढ़ेगा तो आपका खर्चा भी बढ़ेगा और दूसरा दोस वस्तु का क्या हो चुका है बढ़ चुका है अगर आप चाहते हो कि मेरा खर्चा समानी रहे एक समान रहे तो अगर वस्तु की कीमत बढ़ेगी तो आप वस्तु कम परचेज कर पाऊगे अगर वस्तु की कीमत घटेगी तो आप चीज़े जादा ले क्या रहे हो ठेक है दोस् जो चिन्नी के उपर मैं 100 रुपए खर्च कर रहा था आज मुझे कितने करने पढ़ेंगे दोस्तो 70 रुपए अगर दोस्तो मेरा जो मुल्ले है यानि पहले अगर मैं खर्चा सू रुपे का कर रहा था आज मैं सत्तर गरूँगा चिन्ने के उपर क्योंकि 30% की क्या आगी उसमें कम ही आ गई अगर मुल्ले गटा है तो मेरी मात्रा क्या होगी दोस्तों क्वांटिटी जो मात्रा है वो क्या होगी दोस्तों भड़ेगी यानि मुझे साथ से दस मुरुपे अपने जो है न देखो परिस है वो 30% गटा है यानि इस सेज़ को हम ऐसे समझते हैं कि मुल्ले और मुल्ले भई पहले और अब भई तो पहले देखो 30% का मतलब कितना होता है 3 बटा 10 होता है यानि अगर पहले मुल्ले 10 था तो आज 3 गट गया कितना हो जाएगा इसका मतलब जो आपकी मात्रा है जो पहले आप 7 लेक्या रहे थे आज कितने लेक्या होगे 10 लेक्या होगे पहले अगर आप 7 लेक्या होगे आज 10 लेक्या होगे कितना जाद लेक्या होगे 3 बटा 7 बातारी समझ में तो वही चीज में आपको यहां पर समझाने की कोशिज कर रहा हूं कि जो चीज पिरिश अगर 100 से 70 हुआ है तो आपकी quantity 70 से 100 होनी चीए तो कितना होगा दोस्तो 30 बटे 70 लेकिन वो कब होगा जब आपका खर्चा कितना हो रहा हो 100 रुपे का लेकिन वो ही कह रहा है कि खर्चे में तो केवल 10% की ही कमी आने चीए यानि परिवार चाता है कि 100 रुपे खर्चा ना करके 10% कम खर्चा करें यानि 90 ही रुपे खर्च करें तो 70 से हमें कहा जाना पड़ेगा 90 पे तो कितना जादा लेना पड़ेगा दोस्तो 20 बटे 70 अगर 100 रुपे चाता तो 30 बटे 70 लेकिन परिवार चाता है कि 10% की कमी आए बस केवल तो यानि 70 से हमें 90 के और जाना होगा यानि अगर किसी चीज़ का मुल्य 9 से 7 हुआ है तो मेरी quantity साथ से क्या होगी नो होगी वही सेम चीज़ यहां पर कर रहे हैं क्यों क्यों क्योंकि यहां पर 100 नहीं चाता परिवार परिवार चाता है कि खर्चा केवल 90 का आए बात आगी समझ में तो दोस्तों 2 से गुणा में 100% निकाल देंगे दोस्तों यहां पर तो 2 बटे 7 का मान कितना होता है 28 सही 2 बटे 7% के क्या करनी पड़ेगी दोस्तों आपको वर्दी करनी पड़ेगी आगे बढ़ते हैं दोस्तों अगले स्वाल पर कर रहे हैं कि चिन्ने की किमतों में 20% की वर्दी होई तो चिन्ने की किम्मत में वर्दी होगी दोस्तु तो आप चीज़े क्या कर पाऊगे कम खरीद पाऊगे ठेक है, करहा है कि खपत में कितने किलोग्राम की कमी की जाए कि खर्च केवल 5 परसेंट ही बड़े जबकि प्रारम में खपत जो थी 280 किलोग्राम थी ठेक है दोस्तों क्या कह रहा है ये बैग क्या कह रहा है कि चिन्ने की कीमतों में कम ही आगी तो खपत क्या होगी बढ़ेगी लेकिन परिवार चाता है कि जो खपत पे खर्चा है वो केवल कितना बढ़ना चीए 5% बढ़ना चीए तो दोस्तों देखें जो चिन्ने का मुल्ले है या आपका expenditure है खर्चा है वो सो से कितना बढ़ गया बीस हो गया तो मेरी जो मात्रा है जो quantity है वो क्या हो जाएगी घट जाएगी जाने इस चीज को मैं और छोटा कर देता हूं लेकिन यहां पर सो ही मानना पड़ेगा क्योंकि फिर आपको 105 और 90 करने में कम जादा करने में कोई दिक्कत नहीं आएगी अगर आप इसको रेश्य में ले आओगे तो फिर आपको दोड़ा सा दिक्कत हो सकते है क्योंकि हमारा basic जो है जो कमजोर विद्यारते में देख रहे हैं वो इस चीज को नहीं समझ पाएंगे इसलिए एक एक बच्चे को साथ लेके चलने क कूस रुपे में लेकिन मैं चाता हूँ मैं तो खर्चा 100 रुपे ही करूंगा तो दोस्तों मुझे चिन्ने क्या करनी पड़ेगी कम घईदने पड़ेगी क्योंकि चिन्ने का भावत 120 का है लेकिन मेरी जेव में कितने है 100 रुपे हैं तो चिन्ने मुझे दुकांदार क्या करेग यादि आपका अगर मुल्य बढ़ेगा चिन्ने का , तो मातर आपको क्या कर नी पढ़ेगी कम करनी पढ़ेगी लेकिन मैं चाहता हूं कि मेरा खर्चा केवल पांच परसेंट बढ़े यानि जो खर्चा पहले 100 रुपए काता था आज मैं चाहता हूं कि केवल 5% बड़े यानि मेरी जेव से केवल 105 रुपए दुकानदार को देने पड़े लेकिन दोस्तों चिन्नी का भाव कितना है 120 का है कि 120 रुपए की चिन्नी 105 में किलो आएगी नहीं आएगी यानि quantity फिर भ यानि अगर मेरा परिवार पहले यह क्या दरसाता है वास्तिक संख्या को दरसाता है वास्तिक वेल्यू रियल वेल्यू यानि अगर मेरा परिवार पहले आठ केजी चिन्नी खरीदता था तो आज एक कम खरीदता है एक की क्या करनी पड़ेगी दोस्तों कम करनी पड़ेगी ठेक है लेकिन क्या कह रहा है कि परिवार की जो प्रारंबिक खपत थी वो तो 228 के जी थी यानि आठ का मान यही तो पहले का आठ उनिट का मान 280 के जी है एक का मान कितना आएगा दोस्तो आठ या 24 आठ पंजे 40 और परिवार ने पुछा कि अब वह कितने किलोग्राम की कमे करने पड़ेगी तो कितने किलोग्राम की कमे करने पड़ेगी दोस्तो 35 किलो की तो अब वर्तमान में परिवार कितना खपत कर कर रहा होंगा वरत्मान खपत कि क्बात करें दोस्तों तो 35 किलों कम कर रहा होगा यानी पहले 200 80 की किल겠지만 पने आगे करते थी आज 35 कीलों कम लेके आ रहा हूंगे ठीक दोस्तों यहां पर कितनाisfalad के दोस्तों कह रहा है कि किमत में 30% की वर्दी की वज़े से एक परिवार 40 किलो कम चिन्नी परियोग कर रहे है जाहिर सी बात है अगर चिन्नी का या किसी वस्तू का मुल्य बढ़ेगा तो हम चीजों को कम यूज करेंगे क्योंकि हमारे पास सिमित मारता में खर्चा है हम चाहते हैं कि हमा आज का मिलेगी कम मिलेगे वही चीजिँ यहां पर है किमत में 30% की वर्दी वी परिवार 40 किलो कम ची नि परियोग कर रहा था ताकि करेंद्वाह täll केवल 10% elaborate 40 kilo कम इसलिए यूज कर रहा था कि वह चाहता था एक खर आब 10% थी बड़े दोस्तों देखें दोस्तों परिसnaires य जबकि quantity का ratio प्रिस या expenditure की ratio से अपोजिट होता है universally proportional होता है दोस्तों ठेक है तो चिर्नी का मुल्ले 100 से कितना हो गया दोस्तों 130 हो गया दोस्तों तो मुझे जो खपत थी जो मात्रा थी मेरी खपत है वो 130 से कितने करने पड़ेगी 100 करने पड़ेगी लेकिन मैं चाता हूँ मेरा जो परिवार चाता है कि खर्चा 100 से 10% बड़े बसके वल यानि मैं चाता हूँ कि खर्चा पहले जो मैं 100 कर रहा था आज मैं 110 रुपय करना चाता हूँ यानि बार है 130 रुपे का मेरे पास 110 रुपे ही हैं बाई कितना कम मिलेगा 20 का युनिट यानि 20 युनिट कम मिलेगा कितने पर 130 पर तो इसका मतलब कितना आएगा दोस्तो 2 बटे 13 यानि अगर पहले इतना किलोचिन्न ही यूज़ कर रहा था अब इतना कम यूज़ कर रहे हैं बाता की समझ में यानि पहले जो खपत होती थी जो पहले खपत होती थी वो 13 यूनिट की आज 2 यूनिट कम यूज़ कर रहे हैं लेकिन एक्शल में कितना यूनिट कम कर रहे हैं दोस्तो 2 यूनिट का मान बराबर कितना है दोस्तो 260 और अगर मैं बात करना चाहूं दोस्तो वर्तमान खपत की वर्तमान खपत की तो पहले 260 यूज़ करता था आज मैं 20 किलो कम यूज़ कर रहा हूं तो दोस्तो 240 किलो मैं चिन्नी सुरी 40 किलो यूज़ कर रहे हैं न 40 किलो कम यूज़ कर रहे हैं तो आप कितना दोस्त किलोगत quién कम युज़ करनें दोस्तो आज खफघ्जों कितनी उरी है 220 किजी की जो परिवार में खफ़था पहले 260 किजी की उती थी आज safrag раз mo her कि तो कितनी उरी होगी 220 किलोगी दोस्तों ठीक है है आगे बढ़ते हैं आगे बढ़ते हैं दोस्तों अगले स्वाल पर खहरा कि चिंड्य की किमतों में 30% की क्या आगी दोस्तों कम ही इस वज़य से एक प्रिवार 31 किलो चिनी आधी खरिदता है किमत कम हुई तो चिन्ने जादा ले आया कितनी जादा ली आया बही 31 किलो ताकि खर्च केवल 16% ही कम हो तो ताजा खपत ग्यात करो तो देखे किम्मध यानि चिन्य की जो किम्मध है वो 30% कम होगी यानि जो पहले मेरा खार्चा 100 रुपय का होता था चिन्य के अपर वो 30 रुपय कम होता, कितना खार्चा होता है दोश्तो 60 रुपय कि ए अगर खर्चा कम हो रहा है तो मेरी मात्रा क्या करोंगा मैं बढ़ा हूंगा लेकिन मैं चाहता हूं कि खर्च सो रुपअ करना होके सोडा पर्षंट कम हो तो iso 9 सट कम होगा तो जो खर्चा मेरे पास 94 रुपे हैं वही, तो कितना ज्याद्दा मिलेगी दोस्तों, 14 जोधने पर 70 पर, तो एक बटा 5, यानि अगर पहले खपत 5 की थी, तो अब मैं इतना ज्याद्दा खरित पर रहा हूँ, इस कमे की वज़े से, तो एक यूणिट का मान कितना है, दोस्तों 31, तो पाँ तो इक तीस किलो जदा खृत पर रहा हूं तो वरत्मान खबत कितनी आएगी दोस्तों एकसो पिच्पन पलस में एकसो पिच्पन पलस में एकसो 86 kg परिवार मेरा यूज़ कर रहा है पहले से 31 kg जादा जो पहले खबद 155 kg की थी आज खबद 186 kg की है चिन्नी की मेरे परिवार में क्यों? क्योंकि चिन्नी का मुल्य 30% गटा लेकिन मैं चाथता था कि मेरा खर्चा केवल 16% ही कम हो तो 70 रुपए की चीज़ थी मेरे पास 84 रुपए थे तो 70 वाड़ी मुझे 14 जादा मिलेगी यानि एक्च्वल में 5 अगर यूज़ कर रहा था पहले जिन्नी तो आज मुझे 1 जादा मिलेगी एक उनिट का मान एक्च्वल में कितना दे रख़ा है दोस्तो यह दोस्तो आगे बढ़ता एकले स्वाल पर कर रहा है कि एक मसीन की किमत 6,250 रुपए है उस किमत में उसकी किमत में पहले वर्स 10% दूसरे वर्स में 20% और तीसरे वर्स में 30% की कम ही आ जाती है तो तीन वर्स बाद उस मुले उस मसीन की जो किमत है वो कितने रह जाएगी दोस्तो तो अगर इसको बेसिक से करेंगे दोस्तो तो इसको करेंगे भी मानना मुले अगर अगर वर्तमान मुले अगर 6,250 रुपए है तो पहले वर्स कर रहा है कि 10% की वर्दी आई यानि आप कर रहे होंगे 6,250 गुणा में 110 बटे 100 कि अगर कोई चीज 100 थी तो आज 10% की वर्दी होगी 110 होगी दूसरे वर्स उसमें कमी आई यानि कमी आई है 10% की अगर कमी आई तो दोस्तो कितने दे जाएगी 90 दूसरे वर्स में 20% की कमी आई यानि दूसरे वर्स अगर कोई चीज 100 है 20% की कमी आगे तो कितने रहेगी वो 80 रह जाएगी चेक है तीसरे वर्स दोस्तो अगर कोई चीज 100 थी तो फिर से कितने कमी आई तो 30% ने 70 रहेगी इस परकार से आप calculate कर रहे होंगे direct कैसे करेंगे दोस्तो इसको ratio method से करेंगे चीक है कैसे देखिए 10% का मतलब कितना तो दोस्तो 1 बटा 10 20% का मतलब कितना दोस्तो 1 बटा 5 30% का मतलब कितना दोस्तो 3 बटा 10 दोस्तो हम कर रहे हैं पहले किमत कितनी थी भई मसीन की पहले किमत और अब किमत इतने है कि पहले साल किमत में 10% की कमी आई यानि अगर पहले साल वस्तु की किमत 10 थी तो अब एक कम होगी कितने होगी दोस्तो नो एक साल बाद नो होगी दूसरे वर्स अगर उस वस्तु की किमत दोस्तो पांच उर्पे रही तो उसमें फिर से एक की कमी आगी यानि कितनी हो जाएगी चार दोस्तों तीसरे वर्स दोस्तों अगर वस्तुगी किमा 10 है तो फिर से कम याई जाएगा यानि जो चीज पहले 500 रुपए की थी आज 126 रुपए की रह गई यह दोस्तों आगे कट्रा यहां पर काट सकते हैं तो इसका मान दे रखा है दोस्तों 625 के बातारी समझ में 250 का जो मान है आप स्कोर भी काट सकते हो लेकिन आप ऐसे इस प्रकार सिसको काट यह ता ठेक है अब यह 126 है तो 126 को भी 25 से गुणा करेंगे दोस्तों तो आप का अंसर यहां पर आ जाएगा दोस्तों बात आगी समझ में तो इस प्रकार से हम कर रहे होंगे कि पहले साल अगर कीमत 10 थी उसमें 1 की कमी आई 9 फिर 5 हुई तो 5 में 20% की कमी आई यानि एक की कमी अगर आप आर पर काट रहें तो कट सकता हैं यहां पर कोई दिक्कत वारी बात नहीं थी यहां और भी काट सकते थे हमें यहां पर 250 सकते थे आगे बढ़ते हैं अगला स्वाल है दोस्तों कि एक वस्तु के मुल्य में हर वर्स यह इसी प्रकार के सवाल जन्संख्या वाणे बी आते हैं ठीक है सेम चीज यहाँ पे है के वल डाटा का फरक मिलेगा कि जन्संख्या इतनी है परतेक वर्स इतने वर्स बढ़ती है 20% बढ़ती है तो 3 वर्स वाजन से क्या होगी तो सेम ही ratio method से हम इस सवाल को कर सकते हैं दोस्तों कह रहा है कि वस्तू के मुल्ले में हर वर्स 10% की कमी आ जाती है यदि वस्तू का वर्तमान मुल्ले 729 रुपए है तो 3 वर्स पहले उस वस्तू का मुल्ले क्या रहा होगा दोस्तों तो परतेक वर्स अगर 10% की कमी आती है तो आप लिखेंगे 10 से 9 हुई भई 10 से 9 हुई भई फिर तीसरे वर्स भी 10 से 9 हुई यह हो जाएगा दोस्तों आपका 1000 यह हो जाएगा दोस्तों 739 यानि यह वर्तमान मुल्ले है ये क्या था भई पहले वाड़ा मुल्य और ये क्या है दोस्तों वर्तमान तीन वर्स बाद उस वस्तों की मुल्य कितना जाएगा दोस्तों 739 आ जाएगा सवाल में भी क्या दे रखा है दोस्तों 739 यानि तीन साल पहले वस्तों का किमत कितना था जारर रुपे आज गटके कितना हो गया में सब्सक्रामाइंगे दोस्तोत तो उले में सब्सक्राइब अगला सौनम भी सेम ही है गिसी मुल्ण की मुल्ले में दस calling की गिरावट आ ही है यदि है तीन वर्स पहले खरिदा गया हो तो इसका वर्तमान मुल्य 5832 है तो खरीदते समेश का मुल्य क्या रहा होगा सेम सवाल है जैसे अभी पिसला क्या है आप कर सकते हैं दोस्तों आगे बढ़ते हैं आगला सवाल है कि किसी संपत्ति का मुल्य प्रती वर्स 5% की दर से कम हो जाता है दोस्तों यदि उसका वर्तमान मुल्य 4000 यानि 4,11,540 है तो तीन साल पहले उस सवस्तों के किमत क्या रही होगी पांच परसेंट का मतला होता है दोस्तों एक बटा 20 यानि पहले कीमत अगर 20 थी तो फिर एक घटी 19,20 से 19,20 से 19 दोस्तों चेक है और तीन साल यानि 19 का क्यूब बराबर 4,11,540 है तो 20 का क्यूब यानि 8,000 का मान हम निकार देंगे दोस्तों यानि ये सवाल भी आसान है हम कर सकते हैं खुद कर सकते हैं दोस्तों आगला स्वाल है कि यदि किसी मसीन के मुल्य में परति वर्स 5% की कमी आ जाती है यदि उसका वर्तमान म पहले उसका मुल्य क्या रहा होगा तो ये भी सेम ही सवाल है जैसा हमने पिछला किया था सेम उसी कंसेट का सवाल है आप खुद इस सवाल को कर लेंगे दोस्तों आगे बढ़ते हैं अब आते हैं दोस्तों चुनाओं वारे संबंदित सवाल दोस्तों देखते कैसे करेंगे आईए दोस्तों लेते हैं पहला स्वाल यहां पर स्क्रीन पर आपको दिख रहा होगा कि एक विदान सवा के चुनाओं में एक उमिद्वार को कुल वैद मतों का 55% वोट मिलता है उसमें कुल मतों के 2% नव अवैद गोस्चित कर दिये गए थे भई ठेक है तद अनुसार यदि कुल मत दताओं की संख्या 10,000 यानि एक लाख चार जार रही है तो उमिद्वार के पक्स में कुल कितने वोट पड़े दोस्तों ठेक है बात आगी समझ में तो देखे दोस्तों अगर मान लीजिए सुनाओं में कुल 100 लोगों ने वोट डाले हों यानि कुल मत कितने हों दोस्तों तो ऐसे सवाल में कि संख्या दे रख्या 2030 हीbirds में सवाल के संख्या दे रखी आपको एक लग लाखतार हजाना है। यानि अगर कुल मान एक लाखचार हजार है तो इसका अठान मैं पर्साट निकाड़ेंगे वरिपयि पहले क्या निकाड़ेंगे दोस्तों अठान तो में से 2% अवैद हो गए तो पड़े कितने दोस्तो अठाणव परसेंट यानि अगर कुल मत एक लाख चार हजार है तो इनका अठाण में परसेंट ही तो पड़े होंगे और इतने वोट पड़े दोस्तो इसका उसने 55% प्राप्त किया तो इसको डारेक्ट हम गुणा कर द करेंगे दोस्तों यहां पर आएगा चपन जीरो चपन इस सवाल का आंचरा जाएगा यानि व्यक्ति को जिसने चुनाव जित्ता है इस 55% वाले को कितने वोट मिले कुल मिलाकर चपन जीरो चपन इसलिए डाटा के अकोर्डिंग सवाल को चलने कोशिस करें फाल तुमें अ अगर दे रखा हो तक कितने मतों से जित्ता तब तो यहां पर इसको ग्राफ से कर सकते थे लेकिन अगर यहां पर ऐसा नहीं है तो आपको थोड़ा सा सिद्धा ही चलना पड़ेगा कुल मोट कुल वोट थे वही एक लाख चाराजार का आठाण में प्रसेंट पड़ा यान का प्रयोग नहीं किया यानि अगर कुल मत दोस्तों अगर मान लीजिए सो पड़े हैं अगर कुल वोट अगर कुल वोट दोस्तों सो पड़े हैं तो सो में से तो आठ परसेंट ने तो यूजी नहीं किया यानि कुल वोट पड़े कितने दोस्तों बान में अब कह रहा है कि जीतने वाले प्रत्यासी ने कुल मतों के 48% प्राप्त किये हैं, दूसरे ने कितने प्राप्त कियेंगे दोस्तू 44? ठेक है, जो पड़े हैं उन्हें से तो प्राप्त किये हैं दोस्तू? yes or no क्यों कि अगर कुल मतों का आप करेंगे हाद 40% तो थोड़ा सा यहाँपे सुवाल आपको थोड़ा सा अलग परकार करना जरा सकता है क्यों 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 कि आपको यहाँपे 100 में से 48 पर दूसरे को कितने जदा मिलेंगे कि आहरने वाले को नहीं ठेक है सवाल में क्या कर रहा है जेतने वाले प्रत्यासी ने कुल मतों के 48 परसेंट मत प्राप्त करकर 1100 मतों से दूसरे प्रत्यासी को हराया जब कि 8% मत दाताओं ने अपने मत का प्रयोगे नहीं किया तो इस सवाल को अगर आप डारेट कर रहे होते दोस्तों बेसिक से कर रहे होते माल लिजे कुल मतों की संख्या अगर एकस है तो एकस के 8% यगर यूज नहीं क्या तो 9 का कितना दोस्तों यूज यूज यूआ गया है याणि आप지 में किस में से क्यल्कुलेट कर रहे हूं बाण में इस क्यल्कुलेट कर आइगा क्योंकि प्लमत कितने है एक्स मानने है लेकिन सवाल में दिया हुआ है कि जितने सवाल में चुमाया गया है两ग्मिज का खिला यहां पे अगर कुल वोट पड़े कितने लोट από से को ग्यात्र जितता है वो और कितने से दोस्तों जाएगा चेक्षम्स कर रहा हूं कि अगर कुल वोट अगर सो थे आठ परसेंट ने वोट का परियोग नहीं किया वोट का वोट परियोग नहीं किया दोस्तों ठेक है तो किया कितनों ने दोस्तों बाण में इस बाण में मैंसे 48 तो जीतने वाले ने पराप्त की ग्यारा सो के एक उनिट का मान आएगा दोस्तो 255, कुल वोट कितने हैं दोस्तो 100, तो 100 का मान कितने आएगा 27,500 यहां पे कुल वोट थे दोस्तो, ठेक है, आसा करता हूँ कि आपको इस समझ में आया होगा, आगे बढ़ते हैं दोस्तो, कह रहा है कि एक चुनाव में दो अमिद्वार है, 75% मत दाताओं ने वोट डाले, यानि अगर कुल मत दाता यहां पे 100 हैं दोस्तो, तो वोट कितनों ने डाले, 75 ने डाले भई, ठेक है, और कह रहा है कि जिसमें से 2% वोट अवैद होगे, पहले तो 100 ने, कुल मत कितने थे, कुल वोट कितने थे दोस्तों, 100 क्या थे यहां पे, कुल वोट थे, लेकिन आपको पता है, कुछ लोग वोट डाले नहीं जाते, यानि वोट पड़े, यानि वोट डाले गई कितने दोस्तों, 75, अगर कुल वोट मान लीजिए 100 हैं, तो 100 में से केवल 75 लोगों नहीं वोट का परियोग किया लेकिन इस 75 का भी 2% जो है अवैद गोस्चित कर दिया गया एक उमिद्वारक को 9261 वोट मिले जो वैद वोटों का 75% है यानि 75 का भी 75% तो 75 का 75% यानि 3 बटा 4 अनुक बात में जाएगा और सवाल में पुछा है कि कुल वोटों की संख्या क्या होगी तो यहाँ पे 75 का 75% निकाड़ेंगा नि 3 बटा 4 निकाड़ेंगे तो गुणा में 75 करेंगे दोस्तो फिर यह आएगा 3,5,15 21,222 बटे 4 आएगा बराबर है कितने हैं दोस्तो बाण में 611 के निकाड़ना क्या है सो कामान तो गुणा में सो कर देंगा जाएगा अगर ऐसे नहीं करना चाहते क्योंकि यह सवाल ऐसे थोड़ा सापको टीपिकल लग सकता है तो आप डारेक्ट कीजिए अपने इस से कंसेट के साथ दोस्तों कैसे कि अगर माण लीजए कुल वो्ट कितने हैं दोस्तों मान लीजिए एक्स हैं कुल वोट कितने हैं दोस्तों x हो गई जो वोट पड़े हैं दोस्तों इनका 2% अवैध हो गय तो फिर वैद कितने दोस्तों अठाण में परसेंट दोस्तों यस और नो गुणा इस ने जो प्राप्त किया है 9262 दोस्तो 9261 वोट जो प्राप्त किये हैं ये बराबर है कुल वैद वोटों के 55% के यानि इसका भी 75% आप इसको सोल कर रहे होंगे इस बराबर बान में 61 गुणा में 100 गुणा में 100 कर रहे होंगे बटे कितना आएगा 55-55 गुणा में 80 में कैलकुलेट करेंगे दोस्तो तो आप इस सवाल को सोल कर जाएंगे ठीक है कर सकते है 55-55 से करेंगे 55-100 करेंगे यहाँ पर 3 से कटेंगे फिर 55-22 करेंगे कटके कैलकुलेट करके आप निकाल सकते हैं दोस्तो इस सवाल को ठीक है यानि वहां से थोड़ा सा आसान यहां पर नज़र आता है basic concepts है ठीक है आगे बढ़ते हैं अगला सवाल है दोस्तों की एक चुनाव में तीन उमिद्वार हैं पहले उमिद्वार को 40% वोट मिले दूसरे उमिद्वार को 36% मिले यदि कुल वोट 36,000 है तो तीसरे वोट मान लीजिए कुल मत 100 है तो पहले को कितने मिले दोस्तों 40 पहले जो परत्यासी था उसको कितने मिले दोस्तों यहां पर 40 दूसरे को कितने मिले दोस्तों कह रहा है दूसरे को मिले भई 36 यानि 100 में से छिंतर तो इन्होंने पराप्त कर लिए तो जो तीसरा परत्यासी इसको कितने मिले होंगे दोस्तो we nice 25 लेकिन कुछ वोट अगर अगर 36000 है तो कितना गुला यानि का 24 प्रसेंट आपको निकार नहें अगर necessaryEs थेग का मान कुतना है तिन तो यहाँ आपका अंसरा जाएगा यानि 24 गुणा में तेन सो साथ ठेक है तो यहां पर आप कैल्कुरेट करतेंगे देखो 6 और 639-0 यानि इसको कैल्कुरेट करेंगे तो यूनिट डिजिटल सम है वो 6 आना चाहिए तो वो संख्या जिसमें यूनिट डिजिट 6 आ रहा होगा ठेक है तो आपका अंसर यहां पर आप इसको कैल्कुरेट भी कर देंगे तो भी आपका अंसर आ जाएगा यानि यह आपको कैल्कुरेट करना पड़ेगा तो कैल्कुरेट करेंगे तो आपका इसवाल आंसर आ जाएगा तो यहां पर दो आपको कैल्कुरेट करना पड़ेगा तो कैल्कुरेट करेंगे तो आप डिजिटल सम से लास्ट के टू डिजट से आप सवालों को सोलो कर सकते हैं केलकुलेशन को छेक है लेकिन जब दो ओप्षन आपको कन्फीज करें दोन्नों का डिजिटल सम समान हूँ तब आपको केलकुलेशन वाँपे करना ही पड़ेगा छीगा दोस्तो आगे बढ़ते हैं के रहा कि संसद्य चुनाव में दो मिद्वारों ने चुनाव लड़ा जीतने वाली उमिद्वार को कुल वोटों का 57 प्रसेंट प्राप्त हुआ तथा वाई कितने मिले उँगे दोस्तों 43 हारने वाले को कितने मिले उँगे तया रिश्यां कि ब चॉद्द बात son लेकिन एक्चुल में कितनी से जिता भी 14,000 से एक उनिट का मान कितना हैगा 3,000 तो कुल वोट कितना जेंगे दोस्तों यहां पर 3,000,000 कैसे हारने वाड़े को 33 भी ले वही जितने वाड़े को 57 कितना ज़ादा जीत रहे यह 14 एक्चुल में कितना ज़ादा ले रहे 24 चोदा यूनिट का मान अगर 24,000 है एक यूनिट का मान कितना आएगा 3000 कुल वोट कितने होते हैं 100 तो 3000 गुणा में 100 करेंगे बराबर 3 लाख आपका आंसर जाएगा दोस्तों अब लेते हैं कुछ मिसलेनियस सवाल जो पर्संटेज में ही आते हैं काफी सवाल हैं तो आइए लेते हैं पहला सवाल यहां पे पहला सवाब आपको दिखा है यहाँ मिस्ट्ट से है लेकिन थोड़ा सा अलग टैप का स्वाल था इसलिए अलग रखा है. क्यों एक शिषाओ की खान में धातू की प्रतिशत्त हो कि 60% यानि एक रिक हैस की खान है उसमें दातू कितरी निकलती है वहल desaposa अब धातुओं में चान्दी की प्रतिसत्त तीन बटाई चार प्रसेंट है क्या है यदि खान से निकले गए आयस्क का मान 8000 किलोग्राम है तो सिशे का ध्रवमान का होगा यूंनि शिसा कितना मिला वह यानि कुल आयस्क यहां पर निकल रहा है वह क्ल जो तो दातू 8000 का 60% है, तो 60% का बंदल कितना होता है, तो 5 से calculate करेंगे, 5 एकम 5, यानि यहाँ पर कितना आएगा दोस्तो, 4800 के जी, यानि दातू इस में से कितना निकलती है, तोटल एस्क जो है, वो 8000 किलोग्राम निकलता है, लेकिन इस 8000 किलोग्राम एस्क में दातू केवल कितनी है, दोस्तो, 4800 के जी, और आगे कहा है कि चांदी, जो आपका रजत है, जो चांदी है, दोस्तो, इस 4800 का 3 बटा, 4% है, दोस्तो, तो परसेंट अटाएंगे, 6 लगे दातू कितनी है, दोस्तो, 4800 के जी, इस 4800 के जी में 36 किलोग्राम चंदी है, तो शिस्सा कितना है, दोस्तो, यहां पर, तो शिस्सा कितना रजाएगा, अड़तारीस सो माइनस 36 बराबर, 47, 24, यानि 47, 64, 64 किया जाएगा, दोस्तो, आंसर रजाएगा, बात आगी समझ में, दातू की जो खान होती है, उसमें, आयस क्या नहीं, मिक्सिंग पदार्थ निकाला जाते है, उसमें दातू को अलग किया जाते है, फिर दातू में चंदी, सिसा, यानि अबरक है, कार्बन है, या लग लग निकाले जाते है, तो यहां पर क्या करें है, तो यहां पर क्या कर अगले घंटे में वैसे उचाई का साड़े बारा परसेंट चड़ती है यदि पोल की कुल उचाई एक सो बान में मिट्र है दोस्तो तो दूसरे घंटे की चड़ाई कितना मिट्र है मकड़े के दवारा दूसरे घंटे में कितना मिट्र की चड़ाई यहां पर की गई दोस्तो तो इस सवाल को दो परकार सेम करके देखेंगे पहले मां आपको बेसिक बताऊंगा फिर हम आपको तो थोड़ा सा सोटकट यहां पर दिखाएंगे दोस्तु आगर यहां पर पोल की जो मुझाई है दोस्तु पोल की उंचाई दोस्तो आपको दे रखी दोस्तु कितने है 122 पहले गंटे चड़ती है 62 से 122 फरसेंट तो दोस्तो 62 से एक बटा दो परसेंट है ये क्या है एक्ट्वल में साड़े बारा परसेंट का ये पांच गुणा है दोस्तो और साड़े बारा परसेंट का मतलब कितना होता है दोस्तो सवाल में क्या कहा गया है टोटल उचाई 102 मिट्र है तो पहले घंटे जो पहले घंटे इसके दवारा चड़ी गई है 102 में का 5 बटे 8 कैलकुलिट करेंगे दोस्तो 8 चोग 32 यानि 120 मिट्र दोस्तो पहले घंटे समकडी ने 120 मिट्र की चड़ाई की अब कहा रहा कि दूसरे घंटे इसने बची हुई उचाई का सेस उचाई तो 120 मिट्र चड़ चुकी है दोस्तो तो बची कितनी दोस्तो बैतर मिट्र इस बैतर मिट्र का 1 बटा 8 चड़ी यानि 1.5-12% चड़ी है तो कितना चड़ी होगे दोस तो 9 मिट्र एक तो यह तरिक है दोस्तों बात आगे ने समझ में देखें दुबारा पोल क्यों चाहिए कितनी दोस्तों पहले घंटा चड़ी एक सो बाण में का 62 सेगवता 2 परसंट निकाड़ेंगे तो इसका पतला 5 पर याठ होता है यानि कितना चड़ी हो 120 मिटर पहले घंटे हो 120 मिट चड़ चुके है तो सेश उचाई कितनी बचि दोस्तो बहातर मिटर आपकी दूसरे घंटे सेश उचाई का 25 बारा परसंट के मेंदी कितना दोस्तों 1 बटा तो भहतर का Harvard निकाल दें कितना एगा दूस्तों 9 दूसरा अगर आप ऐसे नहीं करना चाते तो देखे दोस्तों पहले घंटे चड़ी है पांच बटा आठ दूसरा घंटा चड़ी है एक बटा आठ किसका सेश बची हुई उंचाई का तो ऐसे में क्या मननेंगे दोस्तों आठ और आठ का मल्टिपल नहीं चोशट यूनिट अ आठ चोविस का एक बटा आठ निकालेंगे तीन यूनिट आएगा ठेक है यानि दूसरे घंटे वह टीन चड़ी है जो यह टोटल हाइट है यह चोशट यूनिट है तो चौशट का मानने 152 में है यानि दुगुणा है तो इसका भी दुग्ँणा करतेंगे यानि तीन का स थोड़ा सा यह सवाल क्या हो जाता है complex complex हो जाता है थोड़ा सा लेंग दी हो जाता है एक दो स्टेप यहां पर ज्यादा लेनी पड़ेंगी जब कि इसमें आप डारेट कर रहे थे एक सो बानमे का पांच मेटर अठाट कैलकुलेट की 120 मिटर बची बैतर बैतर का एक बटाट बराबर 9 मिटर ठीक है तो हर जगह ट्रिक भी काम नहीं करती है कहीं कहीं आपका basic चीज़े हैं वो आपको fast आगे बढ़ती हैं दोस्तों ठीक है तो depend करता है सवाल का data क्या है दोस् सब्सक्राइब के 1150 रुपय में 2 kg कम चिंनी खरिता है तो मुल् ли वर्दी के पहले चिंनी खरिदी जा सकती है कितनी चिंदी तो मुलमे वर्दी से कितना वा दोस्तो 120 हुआ तो खपत है वो 120 से 100 करनी पड़ेगी दोस्तों 100 से 120 करनी पड़ेगी यानि कितना गटानी पड़ेगी 20 120 में से कितना एक बटाच है यानि परिवार अगर पहले खपत 6 किलो कर रहा था तो आज उसे एक किलो कम करने पड़ेगी लेकिन एक्ट्वल में एक कामान कितना दे रखा है दोस्तों यहां पर 2 kg 6 कामान कितना है दोस्तों 12 kg यानि पहले परिवार 12 kg खपत यूजद कर रहा था आज जो है वो 2 kg कम यूजद करता है यानि आज अगर वर्तमान खपत की बात करें तो 10 कजी दोस्तों तो सवाल में पुछा है पहले कितने खपत दोस्तों 12 कजी इस परकार के सवाल हमने स्टार्टिंग में इसी वीडियो में भी डिस्क्स कर लिए हैं आप उदेख सकते हैं कर सकते हैं इन सवालों को ठेक है दोस्तों तो ये था हमारा परसंटेज का पार्ट ये परसंटेज यहां पर कम्प्लिट होता है इसमें कुछ और भी इंप्रोटेंट स्वाल है वो हम अगले वीडियो में प्रॉफिट लोस के साथ सुरुवात में डिस्क्स करेंगे ठेक है रेल से डिब्बों सम्मंद आपने पूरी वीडियो को ध्यान से देखा होगा अगर आपको लगता है कि यस आपको समझ में आया है वीडियो आपको ये लेक्चर समझ में आया है तो इसी प्रकार से हम आगगे पढ़ाएंगे आपको समझ में डेफिनिटली आएगा हम पढ़ाते ही बिल्कुल जीरो ल नहीं है तो आप जोइन कर सकते हैं दोस्तु फसकों की डिमांड आई है मेरे पास की एक दो दिन बाद 10 तारीख के एक दो धन बाद भी हम क्या को आंड छो कर सकते हैं तो बिलकुल आप 10 तारीख पिर आप उसमें यानि डिस बैलेंसी बनता है जो व्यस्था बनी हुई है उसी के तहता आप इसमें सामिल हुए ताकि हमें भी कोई दिक्कत ना हो बार बार और आपको भी कोई दिक्कत ना आई दोस्तों चेक है तो मैं आगरे करना चाहूंगा आप जल्दी से जल्दी करे दने बाट